सो हेलो एवरीवन, तो PTS REVISION SERIES का आज, आज हम लोग का एट्थ लेक्चर होने वाला है और इसमें हम लोग मॉक टेस्ट एट्थ का रागा सेक्शन देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, भारत व पाकिस्तान के बीच की सीमा को किस नाम से जाना जाता है, यानी by which name is the border between India and Pakistan known. तो बहुत ही आसान क्वेश्चन, उम्मीद करता हूँ सभी ने अपना आंसर कमेंट में लिख दिया होगा। इसका सही आंसर है रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। अगर मैं बात करूँ जो मैकमोहन लाइन है, ये है इंडिया और चाइना के बीच में। डूरंड लाइन की बात करूँ तो ये इंडिया और अफ़गानिस्तान या फिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में है, और रेड क्लिफ है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जो एक्स्ट्रा फैक्ट दिया वो, वो आप इसको नोट कर लो, जो भी इसमें आपको नहीं पता है। मैकमोहन जैसे इंडिया और चाइना के बीच में है। ड्यूरंड की बात करें तो पाकिस्तान अफगानिस्तान। हिंडनबर्ग की बात करें तो जर्मनी और Poland. Thirty eighth parallel line ये है नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में, और फोर्टी नाइन्थ पैरेलल स्टेट है यूएसए और कनाडा के बीच में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है, यानी Mohenjodaro is situated on the banks of which river. Options मैं आपको दे देता हूँ, सतलज, घग्गर, सिंधु या फिर सरस्वती। तो उम्मीद करता हूँ आपने अपना आंसर कमेंट में लिख दिया होगा। इसका सही आंसर है सिंधु, ठीक है। सिंधु नदी के किनारे ये सिचुएटेड है। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं, यानी कि और जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे एंशिएंट साइट्स हैं और वो किस नदी यानी किस रिवर के नियर लोकेटेड है वो आप देख लो। जैसे हड़प्पा की बात करें तो ये रावी नदी के किनारे है, कालीबंगान घग्गर नदी के किनारे, रोपड़ सतलज के किनारे, लोथल भोगवा, ठीक है। ये एक प्राचीन बंदरगाह यानी कि लोथल जो है, आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि which is the ancient port, यानी कि इनमें से प्राचीन बंदरगाह कौन है, तो आंसर आपका लोथल होगा। ये न जाने कितनी बार AIRFORCE एग्जाम में आपके पूछा जा चुका है, तो इस फैक्ट को भी अच्छे से आप, आप याद कर लें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड। ये क्वेश्चन मैथ से है और ये एपी सेक्शन से कहीं ना कहीं रिलेटेड है। सौ से कम सभी विषम संख्याओं का औसत कितना होगा? What will be the average of all odd numbers less than ten. तो सभी ऑड नंबर्स का आपको जो सौ से छोटे हैं एवरेज बताना है उनका, ठीक है। तो देखिए एवरेज होता कैसे, एवरेज हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, जितने नंबर्स हैं सबका सम कर लें, उनका जोड़ कर लें और नंबर ऑफ टर्म्स जितने हैं। तो अब ये बताइए नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, एन की वैल्यू कितनी होगी, तो जाहिर सी बात है फिफ्टी होगी। अगर हम एक से बात करें सौ तक कितने ऑड नंबर्स होंगे, तो जाहिर सी बात है आधे ऑड और आधे इवन, उसका और तीसरा चीज़ तो कुछ होता नहीं है, तो जाहिर सी बात है पचास यहाँ पे ऑड नंबर्स होंगे। अब पचास एन की वैल्यू तो हमें पता चल गई, अब इन पचास का सम कैसे निकालेंगे, तो फॉर्मूला होता है एक एपी का, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का, N by two A plus L, जहाँ पे ए होता है पहला टर्म, एल होता है लास्ट टर्म।
ठीक है? और अब इसी हिसाब से यहाँ पे वैल्यूज़ हम पुट करेंगे और इनका सम निकाल लेंगे, यानी जितने भी ऑड नंबर्स हैं इनका सम पहले कितना होगा ये हमें पता होना चाहिए, क्योंकि एवरेज निकालने के लिए ज़रूरी है। तो एन की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट की कितनी थी, फिफ्टी थी, फिफ्टी डिवाइड बाई टू करेंगे। ए की वैल्यू कितनी होगी, कहाँ से चालू होते हैं ऑड नंबर्स, वन से, ठीक है, और ख़त्म कहाँ पे होते हैं ऑड नंबर्स, नाइन्टी नाइन पे, ठीक है, मतलब ख़त्म तो बहुत आगे, मतलब वो यहाँ पे सौ के अंदर हमसे पूछा जा रहा है, तो सौ के अंदर अगर हम बात करें तो लास्ट जो ऑड नंबर होगा वो नाइन्टी नाइन होगा। तो जाहिर सी बात है ट्वेंटी फाइव हो जाएगा कट के, और ये ninety nine plus one hundred हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इसका सम आ जाएगा। एवरेज का हमने अभी फॉर्मूला देखा है कि sum divide by number of term, तो पच्चीस सौ है इसका सम, और नंबर ऑफ टर्म्स अभी मैंने आपको बताया फिफ्टी है टोटल, तो जाहिर सी बात है आंसर इसका फिफ्टी होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है ये कि एक स्त्री की आयु अपने पुत्र की आयु से तिगुनी है, पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु अपने पिता की आयु का एक बटा छः थी, यदि उसका पिता उसकी माता से पाँच वर्ष बड़ा है तो पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगी, यानी what will be the present age of the son. Okay, तो चलिए इसको उम्मीद करता हूँ सभी ने इसको सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। मैं बार बार इसको रिपीट नहीं करने वाला हूँ, मैं सबसे यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि सभी लोग वीडियो को पॉज करके अपना टाइम लेके आंसर बना रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी आंसर बनाएं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पुत्र की वर्तमान आयु पूछी गई है, उसको हम एक्स मान लेते हैं, और क्योंकि उस उसे एक्स मानने से हमें सारी इक्वेशंस यहाँ पे निकल के आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे दिया है कि एक स्त्री की आयु अपने पुत्र की आयु से तिगुनी है, तो जाहिर सी बात है अगर हम पुत्र की यानी सन की एक्स मान लेंगे तो स्त्री यानी उसकी माता की थ्री एक्स हो जाएगी, ठीक है। और उसका यहाँ पे लिखा हुआ है उसका पिता उसकी माता से पाँच वर्ष बड़ा है, तो अगर माता थ्री एक्स हैं जाहिर सी बात है पिता थ्री एक्स प्लस फाइव होंगे, ठीक है। ये सारा यहाँ पे क्लियर है। अभी जो बीच में लाइन दी थी पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु अपने पिता की आयु से एक बटा छः थी, ये हमें इक्वेशन बनाने में मदद करेगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इक्वेशन ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आगे सॉल्व ना हो। तो जाहिर सी बात है पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु, पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु अपने पिता का आयु का एक बटा छः थी, तो अगर पुत्र की वर्तमान एक्स है तो पाँच वर्ष पहले एक्स माइनस फाइव होगी। अगर पिता की थ्री एक्स प्लस फाइव है प्रेजेंट एज, तो पाँच साल पहले कितना होगा, three x plus five minus five, यानी कि एक तरह से थ्री एक्स, और वन बटा छः थी तो यहाँ पे वन बाई सिक्स कर दिया। इक्वेशन को सॉल्व कर लो, एक्स इक्वल्स टू टेन आ जाएगा और यही आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ये क्वेश्चन आप देख लो, four sixty five plus four hundred fifteen का whole square minus four into four sixty five into four one five. अब ये क्वेश्चन देखने में हो सकता है थोड़ा सा टिपिकल लगे, लेकिन अभी जिस मेथड से मैं जिस तरीके से आपको बताने वाला हूँ जो कि फार्मूला मेथड है, बहुत ही आसान हो जाएगा ये क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा आसान। तो उम्मीद करता हूँ आप सबने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया होगा, अपना आंसर निकाल लिया होगा। पहले मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ, आंसर फॉर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड होगा। अब कैसे होगा, बहुत आसान है, सिंपल। अगर आप यहाँ पे नहीं समझ पा रहे हैं जो एक्सप्लेनेशन दिया तो सिंपल समझिए। ये four sixty five plus four one five का होल स्क्वायर है, ठीक है, ए प्लस बी। अब ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे फोर सिक्सटी फाइव, यहाँ फोर फिफ्टीन, और यहाँ पे भी फोर सिक्सटी फाइव है, यहाँ पे भी, और यहाँ पे फोर वन फाइव है, ठीक है। तो अब करेंगे क्या हम लोग, इसको एक्सपैंड कर लेंगे। तो जब इसको एक्सपैंड करेंगे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो ये होगा क्या, फोर सिक्सटी फाइव का स्क्वायर, ठीक है, प्लस फोर हंड्रेड फिफ्टीन का square minus two, sorry plus, क्योंकि ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो plus two into four sixty five into four hundred fifteen. तो प्लस का टू इंट, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं फोर सिक्सटी फाइव को ए बुलाने वाला हूँ, फोर फिफ्टीन, फोर हंड्रेड फिफ्टीन को बी बुलाने वाला हूँ, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो plus two into four sixty into four sixty five into four fifteen है, और यहाँ minus four into four sixty five into four fifteen है, यानी कि अगर इसको माइनस फोर यह पार्ट को और इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिलेगा, minus two into four sixty five into four fifteen. उम्मीद करता हूँ समझ गया होगा, नहीं समझ पाए तो अभी कमेंट में लिख दो ताकि मुझे अब पता चल सके कि हाँ अभी इतना आप समझ नहीं पाते जो मैं बता, बता रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आप समझ पा रहे हो कि यहाँ पे माइनस का फोर ए बी है और यहाँ का प्लस टू का टू ए बी, जब ये आपस में जुड़ेंगे तो माइनस का टू ए बी बन जाएगा, और ए और बी आपको पता है यहाँ पे क्या है। तो जब माइनस का टू ए बी बन जाएगा, ये स्क्वायर पहले से ही है, फोर सिक्सटी फाइव का whole square plus four fifteen का होल स्क्वायर, तो जाहिर सी बात है फॉर्मूला क्या बन जाएगा, A square plus B square minus two A B, यानी कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और ए और बी का वैल्यू आपको पता है फिफ्टी का whole square twenty five hundred निकल के आएगा। अगर नहीं समझ पा रहे हो इससे समझ सकते हो तो इसको अच्छे से देख लो। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आप इसको पढ़ लो आराम से। In an examination, Richa scored 52%, Sudha scored 64%, Rita scored 74%. If the maximum marks of the examination is 750, so what is the average score of all the three girls? तीनों का एवरेज यहाँ पे क्या होगा? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है यहाँ पे। टोटल मार्क्स यानी मैक्सिमम मार्क्स है यहाँ पे 750। अब 750 का ऋचा ने 52% स्कोर किया, सुधा ने 64% और रीता ने 74%। तो जाहिर सी बात है इनका पूरा वही निकाल दो, 750 का एक बार 52% निकालो, 64 और एक बार 74%, जो वैल्यूज़ आएंगी तो उनको ऐड करके डिवाइड बाई थ्री कर दो, आपको एवरेज मिल जाएगा। एकदम बेसिक सा क्वेश्चन था, 475 इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, रीजनिंग से एक क्वेश्चन है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क की जगह आपको बताना क्या आएगा, ठीक है। सीरीज़ का क्वेश्चन है और सीरीज़ जिस हिसा-, किस हिसाब से चल रही है आपको ऑब्जर्व करना है और फिर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा वो आपको बताना है। उम्मीद करता हूँ सभी ने इसका आंसर निकाल लिया होगा, ट्राई कर लिया होगा अच्छे से। आंसर इसका 100 होगा, कैसे होगा देखिए, एक्सप्लेनेशन ही मैं खोल देता हूँ आपके लिए ताकि समझ सकें आप आसानी से। तो zero plus two plus six कितना होता है, एट होता है, और वही आपका अगला टर्म है, ठीक है। फिर देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसको मैं थोड़ा जूम करके आपको समझाता हूँ। Two plus six plus eight कितना होता है, सिक्सटीन होता है। सिक्स, ठीक है, six plus eight plus sixteen कितना होता है, थर्टी होता है। फिर eight plus sixteen plus thirty कितना होता है, फिफ्टी फोर होता है। वैसे ही हो क्या रहा है यहाँ पे, लास्ट की जो थ्री डिजिट्स हैं उनको ऐड करके अगला टर्म बन रहा है। इनको ऐड किया तो ये बना, फिर इनको ऐड किया तो ये बना, फिर इनको ऐड किया इन तीनों को तो ये बना अगला वाला, फिर इन तीनों को ऐड किया तो ये वाला बना। अब इन तीनों को ऐड कर दो तो आपका अगला टर्म बन जाएगा, ठीक है। सिक्सटीन, थर्टी और फिफ्टी फोर को जब जोड़ोगे यहाँ पे आपको हंड्रेड मिल जाएगा, जो कि आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे कि सेलेक्ट the word और letter that comes in the place of this question mark. तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा आपको ये बताना है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको इसको ऑप्शन एलिमिनेशन से मैं एडवाइस करता हूँ करने के लिए इन तरह के क्वेश्चंस को। अभी मैं आपको ऑप्शन दिखा नहीं रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप पहले आप इसको खुद से सॉल्व कर लें क्योंकि आसान क्वेश्चन है। तो चलिए आपको बताता हूँ कैसे करते हैं। सबसे पहले तो फोर प्लस थ्री सेवन, मतलब कि अगर डिजिट डिजिट है तो हमको डिजिट को अलग से डील करना पड़ेगा, अल्फ़ाबेट्स को अलग से डील करना पड़ेगा। तो four plus three seven, seven plus three ten, यानी ten, ten plus three thirteen आएगा, यानी कि डिजिट तो यहाँ पे थर्टीन आने वाली। इसका मतलब ये है कि आखिरी का ऑप्शन तो यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने एक ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया। आपको ऐसे ही करना, ऑप्शन एलिमिनेट करते करते हैं, ठीक है। अब D E F G H I J K L M आएगा, दूसरा जो लेटर होगा वो एम आएगा, और वो सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी। देख रहे हैं आप, अगर आप बिना ऑप्शन देखे करेंगे तो आपको सब पूरा करना पड़ेगा। अगर आप ऑप्शन एलिमिनेशन पैरेलली करते रहेंगे तो बहुत ही कम टाइम में आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। ये है कि संबंधित विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट the related option. जैसे कि पावर का रिलेशन what से है, वैसे इलेक्ट्रिसिटी का किससे है, ये आपको बताना है। तो चलिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जाहिर सी बात है, जैसे पावर की यूनिट होती है वॉट, वैसे इलेक्ट्रिसिटी की यूनिट होती है एम्पियर, ठीक है। तो एम्पियर इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ यहाँ पे कि when all the students of a school are lined up in a row of 54 students, 30 rows are formed. If they are put in a row of 45 students, how many rows will be formed? उम्मीद करता हूँ आपने हिंदी में भी इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा आराम से अच्छे से और इसको सॉल्व भी कर लिया होगा। मैं फिर से बता दूँ, ये एक टफ क्वेश्चन नहीं है, आसान क्वेश्चन है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है, देखो चाहे पंक्तियाँ कितने की भी बने, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो सेम रहने वाले हैं ना। बस इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हम इसका आंसर निकालेंगे और यही चीज़ आपको एक्सप्लेनेशन में एक्सप्लेन की गई है कि 54 स्टूडेंट्स का एक रो बनाया गया है, ठीक है, और उसमें 30 पंक्तियाँ बनी, 30 रोज़ बनी, यानी कि 54 इंटू थर्टी कर देंगे तो टोटल स्टूडेंट्स आ जाएंगे। अब बोल रहा है कि अगर इन्हें 45 छात्रों की एक पंक्ति, जो कि पहले चौवन थी, अब वो वही 45 कर दिया गया, कम कर दिया गया, तो कितने का बनेगा? तो 45 इंटू एक्स कर दो, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो सेम ही रहेंगे ना, ठीक है। और देखिए यहाँ पे ऑप्शन क्या है, सब 30 से ज़्यादा हैं तो ठीक बात है, लेकिन अगर, अगर यहाँ पे एक ही ऑप्शन होता जो 30 से ज़्यादा होता तो आप आसानी से उसको आंसर टिक करके आगे बढ़ सकते थे। अब मैं आपको समझाता हूँ मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। देखो, पहले चौवन छात्र थे एक पंक्ति में, और तीस पंक्ति बन रही थी। अब कम कर दिए छात्र तो ज़ाहिर सी बात है पंक्तियाँ ज़्यादा होंगी ना। तो पहला ऑप्शन तो ऐसे ही हट गया। तीस पंक्तियाँ पहले बन रही थी, अब तो ज़्यादा पंक्तियाँ बनेंगी ना। तो ज़ाहिर सी बात ये ऑप्शन ऐसे हट गया। अगर मान लो ऐसा होता कि बाकी भी ऑप्शन तीस से कम होते तो ज़ाहिर सी बात है और सिर्फ एक ही ऑप्शन तीस से ज़्यादा होता तो आपको कुछ सॉल्व भी नहीं करना था, आपको आंसर टिक करके आगे बढ़ना था। ठीक है, आपको ऐसा मिलता है क्वेश्चन एग्जाम में, वो तो मैंने कठिन रखने के लिए आपको ऑप्शन दिए थे, लेकिन ऐसे भी आपको क्वेश्चन मिलते हैं, बस आपको ऑब्जर्व करना आना चाहिए उस चीज़ को। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे थर्टी सिक्स होगा। आप देख सकते हो मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया, नंबर स्टूडेंट सेम रहेंगे और उसी चीज़ का हमने यूज़ करके यहाँ पे थर्टी सिक्स जो है रोज़ निकाल लिया आंसर। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ ये है कि विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा, which country is the largest producer of silver in the world. मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, यूएसए, केन्या, मेक्सिको या फिर सियरा लियोने। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मेक्सिको। ठीक है, मेक्सिको इसका सही आंसर है। और बाकी देख लीजिए यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है कि यूरेनियम, लोहा, बॉक्साइट, सोना, तांबा, मैंगनीज और कोयला, इनके टॉप प्रोड्यूसर्स कौन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ यहाँ पे कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी, was the first Indian women to receive the Nobel prize. इस बार AIRFORCE के एग्जाम में पक्का आएगा क्वेश्चन, लिख के ले लीजिए किसी न किसी शिफ्ट में। तो अब देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर दे पाते हैं। ऑप्शन देता हूँ आपको, इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा, सरोजिनी नायडू या फिर राखी सावंत। तो इसका सही आंसर होगा option number C, Mother Teresa. ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, Mother Teresa was the first Indian to receive the Nobel prize. आपको पता है मदर टेरेसा इंडिया की नहीं थी, लेकिन इंडिया की सिटीजनशिप उन्होंने ले ली थी। वो मतलब कि जनरली अगर हम बात करें तो वो पहले ऑस्ट्रिया से थी, उसके बाद वो इंडिया में आके एक तरह से परमानेंट यहीं की उन्होंने सिटीजनशिप ले ली थी, इसी वजह से वो इंडियन रेजिडेंट थी और इसी वजह से first Indian Indian women to receive Nobel was Mother Teresa. अब यहाँ पे मैं जो आपको एक्स्ट्रा फैक्ट दिखाने वाला हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा। आपका मेरा मतलब ये मैंने छांट के निकाला था आपके लिए कि जो जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं, जो नहीं प्रथम महिला से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं। अब यहाँ पे मैं अगर इनको पढ़ने बैठा तो बहुत टाइम चला जाएगा। इनको आप देखो, आराम से देखो, इनको स्क्रीनशॉट लो और देखो इसमें से तुम्हें कौन सा नहीं आता। जो नहीं आता है उसको नोट कर लो और उसको बार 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 रिवाइज करो, रटो। ठीक है, क्योंकि जो ये फैक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट और आपको कहीं नहीं मिलने वाला। मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से। ठीक है, तो इतना है, और इंग्लिश में मैं दिखा देता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ सभी ने देख लिया होगा और स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसी कोड भाषा में कंबाइन को ये लिखा जा रहा है तो उसी कोड भाषा में टूवर्ड्स को क्या लिखा जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ, आपको अल्फ़ाबेटिकल पोजीशंस पता होनी चाहिए। मतलब इसी तरह का ही हमने एक मैंने या फिर ये कहूँ कि हम लोगों ने क्वेश्चन किया था। तो देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर दे पाते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे सिंपल हर अक्षर का उल्टा अक्षर लिखा हुआ है, मैंने बोला था ना आपको, जैसे आगे से सी है वैसे पीछे से एक्स है।
ठीक है, अब सी का पोजीशन कितना होता है बताओ, थर्ड होता है आगे से, ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ एक्स का पोजीशन कितना होता है, तो एक्स का पोजीशन होता है ट्वेंटी फोर, ठीक है, ट्वेंटी फोर। अब मैंने कैसे बोला था, कैसे कैलकुलेट करना है, कैसे पता चलेगा कि ये ऑपोजिट लेटर है, तो ट्वेंटी सेवन में पोजीशन माइनस कर दो, सी की पोजीशन थ्री होती है, ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री करोगे तो ट्वेंटी फोर मिलेगा, जो कि एक्स की पोजीशन होता है। इसका मतलब सी जस्ट ऑपोजिट है एक्स का। वैसे ही ओ बी एल का जस्ट ऑपोजिट है, एम एन का ऑपोजिट है, तो इसका मतलब है ऑपोजिट वाला खेल चल रहा है। अब ये नहीं कि बी का भी निकाल रहे हैं, आई का भी निकाल रहे हैं, जब थोड़ा तीन चार करके पता चल गया तो बस अब इसका आंसर निकालो। तो यहाँ पे टी का क्या होगा बताओ, जी होगा, ठीक है। तो जी सारे ऑप्शंस में आपको ऑप्शन भी एलिमिनेट करते चलना है। ओ का क्या होगा, एल होगा, ठीक है। तो एल यहाँ पे बी ऑप्शन में एल नहीं है, एक सेकेंड, बी ऑप्शन में एल नहीं है, आ, तो बाकी ए सी और डी में है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो कैसे हम इसको ऑप्शन के साथ खेल सकते हैं, तो G L D, G D और सबसे पहली बात तो एल आने वाला है, तो ये यहाँ से हटा, ठीक है, और G L D, G L D और जी एल डी, उसके बाद जेड है यहाँ पे, जेड है और डब्लू है, तो देखते हैं जेड आएगा या फिर डब्लू आएगा। तो यहाँ पे अगला लेटर नहीं, चौथा लेटर है बी, और बी का ऑपोजिट होता है जेड, तो जाहिर सी बात है जेड आने वाला है, जो कि ऑप्शन नंबर ए और सी में है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे है, हम्म, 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 एक सेकेंड, ए का जेड हो गया ऑपोजिट, और आर का अगर हम बात करें तो आर का ऑपोजिट हो जाएगा आई, तो आई किस में आ रहा है वो है ऑप्शन नंबर सी। तो जाहिर सी बात है आपका ऑप्शन नंबर सी, मतलब इतना टाइम मुझे बताने में लग रहा है, लेकिन अगर आपको अल्फाबेटिकल पोजीशन याद है तो बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ए बी से लंबा है परंतु सी जितना लंबा नहीं है, डी ई से लंबा है परंतु बी जितना लंबा नहीं है, ई एफ से लंबा है परंतु डी जितना लंबा नहीं है, इनमें से सबसे अधिक लंबा कौन है। यानी कि जो बोल रहा है सिंपल आप वैसे करते जाओ, या तो ग्रेटर देन के साइन बनाते जाओ या फिर उससे बेटर है कि ऐसे ऐसे करते जाओ। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर ए बी से लंबा है तो ये ए हो गया और ये बी हो गया, ऐसे करते जाओ तो इससे पता चल जाएगा हाँ ये ए बड़ा है बी से। ऐसे करते जाओ और आपको अपना आंसर मिल जाएगा। आंसर मैं बता देता हूँ, सबसे बड़ा यहाँ पे सी होगा और ये कुछ इस तरह का फिगर बनेगा, C A B D E F इस ऑर्डर में रहेगा, ठीक है। और देखिए अब इसमें भी बोलो कि सर करके बताओ, अब ये भी अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। करने को मैं कर दूँ, ऐसे मैं बना दूँ, वो आपका सिर्फ सिंपल टाइम खाएगा। यही चीज़ आप खुद से कर सकते हो, जहाँ पे कॉन्सेप्ट बताने की ज़रूरत होती है मैं पूरा आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ ये है कि एक हफ्ते में घड़ी की घं-, घड़ी के घंटे की सुई और मिनट की सुई में कितनी बार एक दूसरे के साथ समकोण बनाती है, यानी 90 डिग्री बनाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपने इसका आंसर कैलकुलेट कर लिया होगा। देखते हैं इसको कैसे निकालेंगे इसका आंसर। सबसे पहले तो इसका आंसर जान लीजिए, 308 होगा। अब कैसे करेंगे देखिए, आपको पता है एक घंटे में घड़ी की घंटे की सुई और मिनट की सुई दो बार राइट एंगल बनाती है, समकोण बनाती है, ठीक है। और ट्वेंटी फोर आवर्स में बात करें तो बाईस बार, ठीक है, मतलब कि बाईस घंटे में ही आपको आपको ये दो बार जो राइट एंगल्स बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू इंटू टू कर देंगे फोर्टी फोर, और जाहिर सी बात है मैं वीक की बात बोल रहा है, एक हफ्ते का पूछ रहा है, तो फोर्टी फोर इंटू सेवन कर देंगे तो आंसर आपका थ्री ज़ीरो एट आ जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन हमने पहले भी कई बार किए होंगे और मैंने आपको करवाए भी हैं, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अक्षय ने दो रेडियो चौंसठ सौ रुपये में ख़रीदे। उसने एक रेडियो को 25 परसेंट लाभ पर तथा दूसरे को 25 परसेंट हानि पर बेच दिया। यदि दोनों रेडियो के विक्रय मूल्य समान हो, हो तो प्रत्येक का विक्रय मूल्य कितना होगा? ये आप देख सकते हो इंग्लिश में लिखा हुआ है क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन बहुत लोगों को हो सकता है कुछ गलत लिखे कि नहीं ये क्रय मूल्य होगा विक्रय मूल्य की जगह, तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल सही है क्वेश्चन। मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ कैसे होगा क्वेश्चन ये। तो देखिए सबसे पहले तो आपका आंसर ती, तीन हज़ार होगा। यहाँ पे एक्स मान के किया हुआ है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन एक इसका एक शॉर्ट मेथड मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात है पच्चीस परसेंट एक को लाभ में एक को हानि। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा चार, यानी एक को हानि बेचा यानी कि चार की चीज़ पाँच में बेची और एक को लॉस में बेचा यानी चार की चीज़ तीन में बेची है। बोल रहा है कि दोनों का विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस सेम है, बट यहाँ पे डिफरेंट है, फाइव है और थ्री है। इसको हम करेंगे अब सेम। कैसे करेंगे सेम? इसमें अगर हम थ्री का मल्टीप्लाई कर दें और इसमें अगर हम फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोनों सेम हो जाएंगे, ये दोनों फिफ्टीन हो जाएंगे, ठीक है। तो अब क्योंकि सिर्फ यहीं पे थोड़ी ना मल्टीप्लाई होगा, दोनों साइड होगा, तो ये कितना हो जाएगा फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, यानी बारह की चीज़ पंद्रह में, और फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, बीस की चीज़ पंद्रह में, ठीक है। दो बोल रहा है कि उसने एक रेडियो, एक सेकेंड, रेडियोज़ को चौंसठ सौ रुपये में ख़रीदा, ठीक है। तो चौंसठ सौ में ख़रीदा, तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, सबसे पहले यहाँ पे हम इन दोनों को प्लस कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये पहला रेडियो बारह रुपये, एक तरह से बारह रुपये का हमारे अनुसार, और दूसरा बीस रुपये का, दोनों को ऐड कर देंगे तो थर्टी टू आ जाएगा। थर्टी टू की वैल्यू है चौंसठ सौ रुपये, बत्तीस बता रहा है चौंसठ सौ को, तो एक बताएगा कितने को, बताइए, दो सौ को। एक बताएगा दो सौ को, तो पंद्रह कितने को बताएगा, तीन हज़ार को। तो जाहिर सी बात है तीन हज़ार आपका आंसर हो गया, आ गया। अगर आप देखिए जिन लोगों को ये मेथड आता होगा, जिस तरह जो लोग इस तरह से क्वेश्चंस को करते होंगे तो उनको आसानी से समझ में आ गया। अगर आप नहीं करते हैं तो आप ये मेथड को अपना सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। आज का सबसे आसान क्वेश्चन है मैथ्स का कि एक मिसाइल तेरह सौ छियासी किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है, एक सेकंड में वह कितनी दूरी तय करेगी। बहुत ही आसान है, कैसे करेंगे उम्मीद करता हूँ सभी ने कर लिया होगा। फाइव बाई एटीन से इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे और आंसर आ जाएगा। फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करने में three eighty five metre per second निकलेगा, और इसका मतलब ये होता है कि एक सेकंड में वो तीन सौ पिचासी मीटर चल रही है, यानी ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ नॉन वर्बल क्वेश्चंस को स्किप करते हुए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में आते हैं। Two cos square sixty degree plus three sine square forty five minus three sine square thirty plus two cos square ninety degree की वैल्यू बतानी है।
फिर से आसान क्वेश्चन है, ये मुझे पूरा मॉक ही एक तरह से ईजी टू मॉडरेट लेवल पे लग रहा है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी यहाँ पे अच्छा स्कोर करने वाले हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे वैल्यूज़ पुट करनी है, कॉस सिक्सटी की, साइन फोर्टी फाइव की, सबकी वैल्यू पुट कर दो और आपका आंसर फाइव बाई फोर निकल आएगा। अब यही मैं करके रखूँ कि two into one by two का होल स्क्वायर पूरा एकदम, तो फिर वो मैं खुद थोड़ी ना पढ़ रहा हूँ, पढ़ तो आप लोग रहे हो ना, करना आना तो आप लोगों को चाहिए ना, कलम तो आप लोगों की चलनी चाहिए, दिमाग आप लोगों का चलना चाहिए। जहाँ पे कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस था तो वहाँ पे मैंने दिया, यहाँ पे आपको सिंपल वैल्यूज़ रखना है और पेन चलाना है, आपका आंसर आ जाएगा। अब कैसे आप दिमाग, कितना दिमाग चलाते हो, कितना पेन चलाते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। और वैल्यूज़ नहीं पता है तो याद करो, अब उसमें मैं याद तो आपको नहीं करवा सकता ना, तो आपका आंसर फाइव बाई फोर होगा। अगला क्वेश्चन है question number twenty fourth, pyrometer का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? Pyrometer is used for measuring, बताइए। तो ऑप्शन मैं आपको देता हूँ, हाइट, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर या फिर प्रेशर। तो पायरोमीटर जाहिर सी बात है यहाँ पे टेम्परेचर नापने का एक इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। अब तो कमेंट में ये बताओ आप कि टेम्परेचर की एसआई यूनिट क्या है, फिर मैं आपको बहुत ही अच्छा एक्स्ट्रा फैक्ट दिखाता हूँ। अदर इंपॉर्टेंट मेजरिंग डिवाइसेस, इसको भी एकदम स्क्रीनशॉट लेके एकदम मुंह में चिपका लो, गजनी की तरह लिख लो आसपास, एकदम रटा होना चाहिए, ठीक है। गजनी की तरह नहीं, गजनी में जो आमिर खान थे उनकी तरह, ठीक है। तो दूध के घनत्व को मापने के लिए हम लैक्टोमीटर का यूज़ करते हैं। वायु की आर्द्रता को मापने के लिए, यानी कि अभी मैं इंग्लिश में आपको दिखा दूंगा, ह्यूमिडिटी के लिए हाइग्रोमीटर यूज़ करते हैं। ध्वनि की तीव्रता ऑडियोमीटर और हवा की गति एनिमोमीटर, वायुमंडलीय दबाव बैरोमीटर, जहाँ भी प्रेशर हो वहाँ पे बैरोमीटर होगा, ठीक है। भूकंप की तीव्रता सीस्मोग्राफ, समुद्र की गहराई फैदोमीटर, ऊंचाई मापने के लिए ऑल्टीमीटर। एकदम अच्छे से इसको याद कर लो, ठीक है। और एसआई यूनिट बताओ कमेंट में टेम्परेचर की। अगला क्वेश्चन है question number twenty five, Uttarakhand राज्य की स्थापना कब हुई थी? When was the state Uttarakhand established? तो उम्मीद करता हूँ सभी ने अपना आंसर लिख दिया होगा। मैं आपको ऑप्शन भी दे देता हूँ, चलो मैं आपको ऑप्शन दिखाई देता हूँ, 2007, 2000, 2012 और 2009। तो जाहिर सी बात इसका सही आंसर 2000 होगा, ठीक है। अब इसके रिगार्डिंग एक्स्ट्रा फैक्ट देख लो कि कौन सा स्टेट, अब देखिए सब स्टेट का फॉर्मिंग ईयर नहीं पूछता है आपसे, सिर्फ कुछ ही का पूछता है, तो वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनको अच्छे से आप याद कर लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की आपको जगह आपको बताना है यहाँ पे क्या आएगा। तो उम्मीद करता हूँ सभी ने यहाँ पे वीडियो पॉज करके अपना निकाल लिया होगा आंसर। आंसर इसका फोर्टी टू होगा, कैसे होगा देखो, seven into two fourteen, seven into three twenty one, seven into four twenty eight, ठीक है, seven into three twenty one, ठीक है, ठीक है, seven into four twenty eight, seven into five thirty five, seven into four, यानी कि एक तरह से अगर हम देखें तो ये यहाँ से चालू होके और अगला टर्म आ जाता है। फिर यहाँ से चालू होके अगला टर्म आ जाएगा, तो अगला टर्म क्या होगा, सेवन इंटू सिक्स, जो कि होगा फोर्टी टू, ठीक है, फोर्टी टू उसका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे कि एक महिला की ओर इशारा करते हुए एक व्यक्ति ने कहा उसकी माता मेरी सास की इकलौती पुत्र है, उस व्यक्ति का महिला से क्या संबंध है। तो इस तरह क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि आप खुद को रखिए या फिर रिलेटिव को, किसी को भी रखिए और इसका आंसर जो है निकल आएगा। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पिता यानी फादर, ठीक है। ये कुछ डायग्राम बनेगा, डायग्राम से सब कुछ मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, बट देख लो आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सभी व्यक्ति अंग्रेजी जानते हैं, उनमें से कुछ व्यक्ति हिंदी जानते हैं और जो हिंदी जानते हैं बंगाली भी जानते हैं। उपरोक्त कथन आ, को निम्न में से कौन सा वेन आरेख प्रदर्शित करेगा। मैं फिर से क्वेश्चन दिखाता हूँ और फिर से आपको वेन डायग्राम दिखाता हूँ। इसमें से कौन सा सही वेन डायग्राम आएगा। All the people know English, some of them know Hindi, ठीक है, all all the people know English, some of them know Hindi and those who know Hindi also know Bengali, which of the following Venn diagram displays the above statement. तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। बहुत लोगों को लग रहा होगा कि गलत है क्योंकि इसमें तीन है ही नहीं, तो तीन की ज़रूरत क्या है। यहाँ पे लिखा है सभी लोग अंग्रेजी जानते हैं, तो ये डब्बा जो है ये अंग्रेजी है, यानी अंग्रेजी का हमें अलग से कोई सर्कल नहीं बनाना है क्योंकि सभी लोग अंग्रेजी जानते हैं एक तरह से। ये आपका अंग्रेजी हो गया, चलो ठीक, ऊपर वाला, ठीक है, क्योंकि सभी लोग जानते हैं। और कुछ व्यक्ति उसमें से हिंदी जानते हैं, तो कुछ के लिए ये हो गया हिंदी जानते हैं, और जो हिंदी जानते हैं वो बंगाली भी जानते हैं, यानी कि जितने हिंदी जानते हैं वो सब बंगाली भी, तो हिंदी वाला जो बंगाली वाला है वो हिंदी के अंदर ही एक तरह से आ गया, फिर हिंदी वाला बंगाली एक ही है, तो उसके लिए हमें अलग अलग की ज़रूरत नहीं है, इस वजह से ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, दो हज़ार इक्कीस दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे अभिनेता को सम्मानित किया गया? Which actor has been honoured with the twenty twenty one Dada Saheb Phalke award. तो ऑप्शन तो यहाँ पे सही लगा हुआ अक्षय कुमार। मुझे आपको पता, मुझे पता है कि आप में से बहुत लोगों को लग रहा होगा कि रजनीकांत इसका सही आंसर है, बिल्कुल रजनीकांत ही सही आंसर है, लेकिन जब ये टेस्ट सीरीज करवाई गई थी उस समय अक्षय कुमार को under the best actor category Dada Saheb Phalke award मिला था, तो तब आंसर अक्षय कुमार सही था, लेकिन अभी के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो रजनीकांत यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। बाकी इसके रिगार्डिंग मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक्स्ट्रा फैक्ट देख लो, ठीक है। तो आज का हमारा मॉक यहीं पे ख़त्म होता है और उम्मीद करता हूँ मॉक अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो आप कमेंट इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। टारगेट रखते हैं इसमें 600 लाइक्स का, और जैसे ही टारगेट पूरा होगा आपको अगला वीडियो मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको डेली क्विज़ मिलता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।